उस समय आपको वो दिखाई नहीं परेंगे वो चले जाते हानिमून मनाने के लिए विसेस पैकेज दे करके कैसे विहार आगे बड़े इसका वो विहार उस कटेगरी में नहीं रहने के बाबजूद भी विसेस राज के दर्जा पर कुछ भी बोलने का नेती कदिकार नहीं है विहार उस कटेगरी में नहीं खड़ा है को वो जंगल राज और विहार को वो सुरू से विसेस पैकेज का सिर्फ एक दिखावा कर रहे हैं दर्जा तो मिलना चाहिए था देखे राष्टिये जनता अदल के लोग को विसेस राज के दर्जा पर कुछ भी बोलने का नेती कदिकार नहीं है आज ये दि बिहार को विसेस राज का दर्जा नहीं मिल रहा है बिहार उस कटेगरी में नहीं खड़ा है तो ये उसी के समय की सरकार है जिस समय राष्टिय जनतादल के लोग उसमें मंत्री थे रेल, मंत्री के रूप में लालू परसाद यादब जी आदरनिया, लालू परसाद यादब जी काम करते थे उसी समय की सरकार अधन्य मुन्मोहन सिंग जी की सरकार ने पिहार को उस कटेगरी से बाहर करने का काम किया है वो घरियाली आंसु बहाते हैं कोई आज विसेसराज की दर्जा की बात की चर्चा हुई ये सो बात नहीं है सुरू से विसेसराज की दर्जा की चर्चा है लेकिन बिहार उस कटेगरी में नहीं रहने के बाभजूद भी चुकि देश के यससरी प्रदानमंतिय आधनिय नरेंद्र मोदी जी को बिहार की चिंता रहती है बिहार के विकास के लिए वो संकल्पित हैं इसी लिए समय समय पर विसेस पैकेज दे करके कैसे बिहार आगे बढ़े इसका भरपूर ख्याल रखते हैं और इस बार का जो बजट हुआ जो बिहार के लिए अथी हासिक दीन था केंदरिय बजट का दीन और आपने देखा होगा जो बिहार में कहते हैं विसेस राज का दरजा मिले वो उनके एलाइंस के लोग उनके साथ इंडी एलाइंस में के लोग लोग सभा में कहते हैं कि यह बजट बिहार का था तो इस परकार से उनको बिहार के विकास से उनको बहुत तकलिफ हो रही है बिहार में यदि यह सवी परदान मंत्री जी इतना इतना करोर हजार करोर का रासी दिये हैं तो इसके लिए वो लोग सब हम इसको बिहार का बजट बोलते हैं और बिहार में कहते हैं कि हमको यहाँ बिसे सराज का दरजा मिलना चाहिए इस बार जो मौनसु सतर रहा पांस दिन का जो कल खतम हुआ है नेताब पतिपक्ष तेस्वी आदब नहीं देखे आपको क्या लग रहा है जी पतिपक्ष को कहीं नेताब पतिपक्ष की जिमितारी उतनी ही बनती है जो सदन में चीजों को उठा लहाँ कि वो कह रहे थे जो हम जनता के दिल में रहते हैं फिट होने के लिए बाहर गए थे और लेकिन हम लोगों के दिल में है 15 गर से लागा तर लोगों के बीज रहेंगे देखिए ये कोई पहली बार नहीं है और रास्टिय जनता दिल के लोग का कभी भी जब बिहार के विकास की बात होगी बिहार की तरक्की की बात होगी उस समय आपको वो दिखाई नहीं परेंगे वो चले जाते हानिमून मनाने के लिए बिहार के में बिधान सभाजब होता है तो वह समय बिहार के लिए बहुत ही महत्पूर्ण समय होता है उसमें पक्ष भी पक्ष मिल करके बिहार के लिए कई बड़े बड़े निर्णे लेते हैं लेकिन ऐसे समय में आपको यह पहली बार की घटना नहीं है यह बराबर की उनकी घटना है जब जब बिहार के लोगों के लिए की बात आती है बिहार के विकास की बात आती है तब वो गायब हो जाते हैं उनका सुरू से प्रकृती रहा है कि बिहार को वो जंगल राज और बिहार को वो सुरू से खाव पकाव के लिए रखे हुए है वो 2005 से उनकी सरकार थी और जब उनकी सरकार की आप बात करेंगे तो आप देखे होगेगा High Court ने जंगल राज उस सरकार को कहा था तो उनके मन में बिहार के विकास के परती कोई भाव नहीं है ना वो कभी चाहते हैं कि बिहार विक्सित हो सिर्फ बिहार विकास का वो ढोंग रस्ते हैं जनता सब समझ रही है और इसलिए जनता उनको जब चुनाव का समय आता है तो उनको उस हिसाब से जवाब देती है क्या लग रहा है पचीस में आप लोग आप आएंगे या आप ये कहलें मिलकर के पचीस में सरकार बन जाएगी देखिए बिहार में बिहार की जनता कभी भी यहां इंडी एलाइंस की सरकार होने नहीं देगी बिहार का अनुभव लोग को उसके समय का अनुभव राष्टिय जनता दल के समय का अनुभव लोगों ने किया है कि किस परकार से बिहार में ब्रस्टाचार, लवेन, ओडर की समस्या थी और किस परकार से बिहार को जो है सो बिहार के लोग यहां से पलायन कर रहे थे तो इसलिए कभी भी बिहार के लोग इनके सरकार को यहां आने नहीं देगी और हमलों का जो गठवंदन है NDA का गठवंदन आप अभी लोकसभा के चुनव में भी आप देखे होंगे कि जिस परकार से NDA गठवंदन को 40 में से 30 सीट यहां की जनता ने दिया लगवग 175 विधान सभा में अभी अमारा बढ़त है आने वाले समय में 200 से अधिक सीट पर हम जीत करके पुना विहार में NDA की एक मजबूत सरकार बनेगी यह हमको पुड़ा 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 जी क्या रोल रहेगा सब लोग एक साथ हैं और सब लोग मिल करके बिहार के विकास के लिए बिहार में 2025 में NDA की सरकार बनाएंगे अब ही के समय में बिहार में यदि कोई अपराद होता है यह ठीक बात है कि हम नहीं कह सकते हैं कि दो-चार अपराद नहीं होता लेकिन अपराद होता है तो निश्चित रूप से अपराद ही को पकड़ा जाता है आप देख रहे हैं कि जितनी भी घटनाई से पहले हुई है आपको पता है कि बिहार में अपराद करने का अपराद को रचने का एक समय था बिहार में 2005 से पहले कि सरकारी अस्तर से अपराद किया जाता था अपरादी को सरकारी संरक्षन मिलता था बिहार अपरन उद्योग के नाम से जाना जाता था आज बिहार में अपरादी को खौप है लेकिन कुछ अपरादी इसके बावजूद भी कुछ अपराद करते हैं जो सुरू से अपराद करने का जिनका सुरू से रहा है वो अपने को नहीं बदल पाते हैं और अपराद जब होता है तो हमारी सरकार 24 गंटा और 48 गंटा 72 गंटा के अंदर अपरादी को पकड़ के हम लोग उसको सजा देते हैं इसलिए हम समझते हैं और जब अपराद इंडेक्स की बात करेंगे तो दो चार घटनाएं आपको दिखाई परती है लेकिन जब आप उसको देखेंगे तो महा कटवन्दन की जब सरकार थी उससे बहुत कम अपराद अभी भी हमारे यहां है हम लोग और इससे कोशिस में लगे हुए हैं कि और अपराद घटे अपराद की संख्या घटे और विहार अपराद मुक्त हो इसके लिए हमारी सरकार चेंतित है चेंतित रहती है और इसके लिए करवाई भी करती है तो हमारे साथ आलोग रंजन जीते जिनसे बात कर रहे थे क्या कुछ कह इन्होंने आशरवाद इजी कौन ग्रूप भरोसी का दूसरा नाम हम सिर्फ घर नहीं खुशिया भी बनाते हैं आशरवाद रोस वैली जिसमें है प्रीमियम फ्लैट्स विट आल मॉडर्न अमैनिटीज पटना में लेना चाहते हैं अपने सपनों का आशियाना तो कीजिये हमारे नमबरों पर संपर